नमस्कार दोस्तों सबसे बहले टेक नियूज और लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए अभी हमारी चैनल इंडिन टेक जुकार को सबस्राइब कीजिए और बैल आइकन पर क्लिक कीजिए अगर आपने अभी तक हमारी चैनल को सबस्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारी चैनल को सबस्राइब कर दीजे क्विक हमारी चैनल को सबस्राइब करें और बैल आइकन पर क्लिक करें प्राइम मेंबर्शिप के बारे मैं आपको बता देता हूँ कि आपको कोई भी सर्विस motivo इस नाइइन इन रुपीस में free नहीं मिलने वाली है आपको यूज करने के लिए, तो आपने प्राइम मेंबरशिप ले लिया है 99 रुपीद में, तो उसके बाद जो आपको मन्तली प्लान है, दोस्तों वो चूज करने बढ़ेंगे, और मैं बता देता हूं, जियो के जो मन्तली प्लान है, यानि कि 28 डेज के लिए जो प्लान है, एक तो है 149 का, एक है 303 का, और तीसरा जो प्लान है, वो है 499 का, यानि कि 499 का, उससे ज्यादा कि जो प्लान है, एक 999 वाला प्लान है, जो कि 60 डिन के लिए है, और एक 1999 प्लान है, जो 125 GB जिसमें आपको 90 डिन के लिए डाटा मिल रहा है, और एक है 4999 में, जिसमें आपको 180 दिन के लिए 350 GB डाटा मिलेगा और जो सबसे बड़ा प्लान है जियो का दोस्तों वो मिल रहा है 9999 जिसमें आपको 750 GB डाटा मिलेगा पूरे 360 दिनों के यूज करने के लिए तो दोस्तों आपको मतलब Prime Membership लेने के बाद में Recharge करना ही पड़ेगा अगर आप Recharge नहीं करोगे तो आपकी कोई भी सर्विस ना तो आप Call कर पाएंगे ना ही Receive कर पाएंगे ना ही आप Jio का डाटा यूज कर पाएंगे तो Prime Membership का मतलब दोस्तों ये नहीं है कि आपने 99 लुपीज एक बार में Pay कर दिये तो आप 12 Month Jio का Services यूज कर पाएंगे सिर्फ आप Jio के Prime Member बने है यानि कि आपको कुछ मंतले Recharge करने ही पड़ेंगे और उन में जो आपको Data मिलेगा वो Extra मिलेगा सिर्फ Prime Membership का मतलब ये है दोस्तों तो दोस्तों आशा करता हूँ आपके सभी सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको मिल गया होगा तो वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्स्राइब करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें मैं वहाँ पर आपके सभी सवालों का जवाब दूँगा धन्यवाद दोस्तों आज का वीडियो देखने के लिए